दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बेसिकली तीन पॉइंट के ऊपर डिस्कस करने वाले हैं। नंबर वन, अगर आप किसी लोन एप्लीकेशन से पर्सनल लोन लेते हैं, आपका Contact List और आपका पर्सनल डाटा उस एप्लीकेशन में चला जाता है, उसे कैसे रिमूव करना है आज के इस वीडियो में हम आपको बताएंगे। नंबर टू, अगर आप किसी फर्जी लोन एप्लीकेशन का शिकार हो गए हैं, ट्रैप में फंस गए हैं, तो उससे बाहर कैसे निकलना है इसके बारे में भी बताएंगे। नंबर थ्री, क्या अगर आपने फर्जी loan app से लोन ले लिया है, ये मान लीजिए, क्या उसको रीपेमेंट करना किया तो आपके साथ क्या हो सकता है, इसके ऊपर भी आपको विस्तारपूर्वक जानकारी इस वीडियो में दी जाएगी। आज का ये वीडियो काफ़ी इन्फॉर्मेटिव होने वाला है, अंत तक आप बने रहिएगा। आइए शुरू करते हैं। सबसे पहले पॉइंट की बात करते हैं कि किसी लोन एप्लीकेशन से अगर आपने पर्सनल लोन लिया है, उसमें जो आपका डाटा स्टोर हो गया है एप्लीकेशन में, उसे कैसे डिलीट करना है। तो मैं दोस्तों बताना चाहूँगा, जब भी आप ऑनलाइन लोन अप्लाई करते हैं ना, तो जिस भी एप्लीकेशन को आप इंस्टॉल करने के समय परमिशन देते हैं तो वो एप्लीकेशन आपके Contact List को भी एक्सेस कर सकती है और आपकी गैलरी में से फ़ोटो भी एक्सेस कर पाएगी। तो आपने उसको परमिशन दे रखी होती है पहले ही। तो मैं बताना चाहूँगा इसको आप कैसे डिलीट कर सकते हैं। देखिए, अगर आपको चाह आप चाहते हैं कि आपका डाटा कहीं पे लीक ना हो या फिर आपका मतलब कोई भी मोबाइल से चीज़ गायब ना हो, तो इसके लिए आपको क्या करना है, सबसे पहले एप्लीकेशन को अनइंस्टॉल कर देना है, Cashe वगैरह क्लियर कर दीजिए। तो उसके बाद अगर आपका एप्लीकेशन अनइंस्टॉल हो गया तो वो एप्लीकेशन वाले जो हैं आपके फ़ोन का एक्सेस नहीं ले पाएंगे। तो पहला तो लिंक आपने यहीं पे डिस्कनेक्ट कर दिया। अब बात आती है कि आपका जो डाटा होता है क्या वहाँ से रिमूव हो पाएगा। तो मैं दोस्तों बताना चाहूँगा, जब भी आप अपने मोबाइल नंबर से साइन अप करते हैं, जो भी आधार कार्ड पैन कार्ड की डिटेल डालते हैं, वो उनके सिस्टम में स्टोर हो जाती है। यहाँ से आप अपने मोबाइल फ़ोन से तो निकाल पाएंगे, पर उनके सिस्टम से निकाल बिल्कुल नहीं सकते। आप उन्हें किसी तरीके से डीएक्टिवेट कर सकते हैं, क्योंकि आजकल एप्लीकेशन में काफ़ी सारे एप्लीकेशन में क्या होता है, मतलब आपका डाटा जो है इनक्रिप्टेड बेसिस के ऊपर लिया जाता है। मतलब आप एक बार डाटा डालिए, दोबारा आपका डाटा जो है वहाँ पर सेव नहीं रहता है। मतलब इंस्टेंट एप्लीकेशन अप्रूवल मिलती है तो उसी हिसाब से आपका डाटा जो है वहाँ पर मतलब सेव रहता है, बाद में रिमूव भी हो जाता है, कोई इतनी बड़ी बात नहीं है। पर ज़्यादातर एप्लीकेशन जो फर्जी होती हैं वो आपके डाटा को सेव कर लेती हैं। अगर इन फ्यूचर आप दोबारा जाकर साइन अप करते हैं तो आपको सिर्फ ओटीपी के माध्यम से ही आपका सारा डाटा वो है वहाँ पर रिकवर कर लिया जाता है। जैसे आप अपना क्रेडिट कार्ड की हिस्ट्री फ्लिपकार्ट या फिर उसमें सेव रखते हैं, नंबर वगैरह आपको पता ही होता है, जब आप शॉपिंग करते हैं तो उस समय जो है कार्ड का नंबर आपको बार बार फिल नहीं करना पड़ता है। उसी तरीके से ये भी एप्लीकेशन काम करती हैं। पर मैं आपको बताना चाहूँगा, आप बिल्कुल सौ परसेंट इन एप्लीकेशन से अपना डाटा रिमूव नहीं कर पाएंगे, क्योंकि जब आप अपने मोबाइल नंबर से ओटीपी वेरीफाई करके अपनी डिटेल एंटर कर देते हैं तो उनके डाटा सिस्टम में स्टोर हो जाता है। आप अपने फ़ोन से जब एप्लीकेशन को डिलीट कर देंगे तो आपका वो उनका लिंक जो है डिस्कनेक्ट हो जाएगा, पर आपके फ़ोन को वो एक्सेस नहीं कर सकते हैं। इसके बाद इतना आप कर सकते हैं, पर जो Contact List होती है उसको आप डिलीट नहीं कर पाएंगे। उसको डिलीट करने के लिए आपको सबसे पहले, अगर बिल्कुल आपको Contact List delete करनी है बिना एप्लीकेशन को रिमूव किए हुए, तो आपको सबसे पहले अपने जीमेल अकाउंट में Contact list को डिलीट करना होगा। मतलब आपके आपके फ़ोन में Contact list जितनी भी है आपको उसे डिलीट कर देना है। उसके बाद किसी को धमकी भरे फ़ोन जो है नहीं जाएंगे। अगर आप दूसरे तरीके से सोचते हैं कि Contact list भी आपकी बनी रहे और आपको फ़ोन भी ना आए तो ऐसा नहीं हो पाएगा दोस्तों। आपको एप्लीकेशन को ही अनइंस्टॉल करना होगा, उससे आपकी फ़ोटो वगैरह वायरल ना होने के चांसेस ज़्यादा हो जाते हैं। मतलब अगर डिस्कनेक्ट आपने एप्लीकेशन कर दी, अनइंस्टॉल कर दी, तो आपका फ़ोटो वगैरह वायरल होने के चांसेस फिर बहुत ज़्यादा कम हो जाएंगे। नंबर टू, अगर आप किसी फर्जी loan app के चक्कर में फंस गए हैं, ट्रैप में आ गए हैं, आपने ऑनलाइन किसी भी मतलब सोशल मीडिया की वेबसाइट से देखकर लोन अप्लाई किया था बिना जाने पहचाने कि एप्लीकेशन कैसी है, आपने सोचा दो लाख का लोन मिल जाएगा, मिला आपको सिर्फ पाँच हज़ार रुपया। अब वो दस हज़ार रुपये की डिमांड और कर रहे हैं, आपको डरा धमका रहे हैं, आपके Contact list के साथ छेड़छाड़ कर रहे हैं या फिर आपकी कोई फ़ोटो वायरल करके रिश्तेदारों को भेज रहे हैं। तो ऐसे सिचुएशन में आपको क्या करना चाहिए? देखिए दोस्तों, पहली बात, आपको पैनिक नहीं होना है। ये जितने भी फर्जी loan app वाले होते हैं ना, सिर्फ आपको दस या पंद्रह या बीस दिन तक आपको धमकाएंगे, कर कुछ नहीं सकते। लीगली वो है जो लोन आपका मतलब डिसबर्समेंट तो उन्होंने अपने पर्सनल तरीके से ही किया होता है, कहीं पे आपका लोन डिस्प्ले नहीं होता है। अगर आपका सिबिल स्कोर हिट नहीं कर रहा है तो आप ये मान लीजिए कि आपका अगर लोन आपने रीपेमेंट नहीं भी किया तब भी आपका कोई भी कुछ नहीं उखाड़ सकता। सिर्फ आपको डरना नहीं है। अगर आप डर जाते हैं, देखिए मैं एक बात आपको बताना चाहता हूँ, आज के समय में काफ़ी सारे लोग पढ़े लिखे हुए हैं, पर पढ़े लिखे लोग ही ज़्यादातर बेवकूफ़ बन जाते हैं। बुरा मत मानिएगा, ऐसा होता है। अच्छा दोस्तों, मैंने इस बात को आगे इसलिए किया कि पढ़े लिखे लोग अक्सर बेवकूफ़ बनते हैं। देखिए, अनपढ़ व्यक्ति को क्या होता है, उसको मोबाइल चलाने नहीं आता, उसको लोन अप्लाई करने नहीं आता, तो वो ट्रैप में फंसता नहीं है। आजकल पढ़े लिखे लोग हम ज़्यादा ही थोड़े से होशियार बनते हैं, ज़्यादा हम ट्राई कर करके देखते हैं, जो भी सोशल मीडिया के ऊपर दिखा उसके ऊपर लोन चिपका दिया, मतलब अप्लाई कर दिया, अपना डिटेल डाल दिया, ये सोचे बिना कि आपके साथ कभी बुरा भी हो सकता है। तो उस केस में अगर आप ऐसा आपके साथ हो चुका है, देखिए पढ़े लिखे लोग क्यों ज़्यादा बेवकूफ़ बनते हैं। अगर आपने टेन प्लस टू किया हुआ है, ठीक है, तो आपको बेवकूफ़ बनाने वाला कम से कम टेन प्लस टू तो आपके लेवल का होना ही चाहिए। सोच लीजिए अगर आपको किसी ने किसी ने आपको बेवकूफ़ बनाना है तो वो आपके एक लेवल ऊपर का ही होगा, आपसे नीचे वाला तो आपको बेवकूफ़ बना नहीं सकता क्योंकि आप तो अवेयर होंगे ही उस बारे में। तो मुद्दे की बात यह है कि पढ़े लिखे लोग हम गलतियाँ कर जाते हैं और हम बेवकूफ़ बनते हैं और ट्रैप में फंस जाते हैं। तो ऐसे में आपको घबराना बिल्कुल भी नहीं होता है। दोस्तों ये जो लोन एप्लीकेशन वाले होते हैं ना, ये मतलब कागजी कार्रवाई बहुत ही कम करते हैं, कोई डरने वाली बात नहीं है, कहीं पे आपकी कंप्लेंट नहीं करेंगे, सिर्फ डरा धमका कर ही आपसे पैसे वसूल करेंगे। मतलब ये ऑनलाइन एक वसूली का काम इन्होंने शुरू किया हुआ है, तो आप ये मान लीजिए। दोस्तों एक ज़रूरी बात बताना चाहूँगा, अगर आपकी Contact list में से किसी को धमकी भरा फ़ोन जाने लगा है तो सबसे पहले आपको क्या करना है, अपनी Contact list में से मतलब सभी लोगों को अगर आप कॉन्टैक्ट कर सकते हैं तो पहले कर लीजिए, बता दीजिए कि अगर कोई ऐसा अननोन कॉल आए जो धमकी भरा हो, आपके नाम से मतलब उनको धमकी दे रहा हो, तो आपको सतर्क होना है, उसका फ़ोन जो है बिल्कुल अटेंड नहीं करना है। तो अगर आप अपने रिश्तेदारों वगैरह को बता देंगे तो आपके लिए अच्छा ही रहेगा, आपकी टेंशन थोड़ी कम हो जाएगी। अगर फ़ोटो वगैरह आए तो उनको बता देना कि आपकी फ़ोटो जो है मोबाइल से किसी ने हैक कर लिया है तो उसकी वजह से ही ऐसा हो रहा है। तो ऐसा आजकल कोई भी बेवकूफ़ नहीं होता है दोस्तों। अगर आपका कोई रिश्तेदार है, सगा संबंधी है, तो वो आपकी हेल्प ज़रूर ही करेगा। तो आपको पहले अकेले में सोचकर घबराना नहीं है। देखिए, अगर आपके साथ ऐसी प्रॉब्लम हो गई है तो सबसे पहले आप अपने घर वालों से बात करिए। अकेले आप उस समस्या का समाधान नहीं करेंगे, क्योंकि अगर आप अकेले उस समस्या से निपटने जाएंगे तो आपको परेशानी हो सकती है। इसी चक्कर में काफ़ी सारे लोग सुसाइड कर लेते हैं। तो आपको घबराना नहीं। अगर आपकी कोई फ़ोटो वायरल भी हो गई है तो आप ये मान के चलिए कि कुछ भी नहीं हुआ, सब नॉर्मल ही है। तो दोस्तों, ऐसा रिश्तेदार कोई भी नहीं होता है कि आपकी वो धज्जियाँ उड़ा दे। तो आपको हमेशा ध्यान रखना है कि जब भी कोई ऐसी बात आपके साथ हो जाए तो पहले आप अपने घर वालों को ज़रूर बताइए, जिससे आप कोई गलत कदम ना उठा सकें। देखिए दोस्तों, हर एक व्यक्ति की लाइफ इंपॉर्टेंट है, हर एक व्यक्ति को जीने का अधिकार है। अगर कोई इस बात को लेकर परेशान होकर सुसाइड करता है तो इससे बुरी बात कुछ भी नहीं हो सकती है। तो मैं ज़्यादा ही आगे चला गया। चलिए नंबर तीन पॉइंट के बारे में बात कर लेते हैं। अगर आप किसी फ़र्जी loan app से लोन ले लेते हैं, आपको पता चल गया है कि वो फ़र्जी ऐप है, कि अगर आप उसे रीपेमेंट नहीं करेंगे तो आपके साथ क्या हो सकता है दोस्तों? कुछ भी नहीं होगा। अगर कोई भी आपका एग्रीमेंट नहीं बना है, कोई भी एनबीएफसी के द्वारा आपको लोन नहीं दिया गया है, सबसे पहले आपको देखना है कि आपको लोन मिला कैसे है। अगर किसी पैन कार्ड, आधार कार्ड के बेसिस के बिना मिला है तो आपको घबराने की कोई बात नहीं है। सिर्फ आपको एक, एक चीज़ करनी है कि आपको जब भी लोन अप्लाई करना है तो किसी ऐसे स्मार्टफोन से करना है जहाँ पे आपकी Contact List ना हो और आपका कोई भी फ़ोटो वगैरह उस मतलब स्मार्टफोन में ना हो, जिससे आपको डरने की कोई भी बात नहीं है। बस सिम कार्ड निकालिए, भूल जाइए कि आपने कोई लोन लिया था। ऐसा ज़रूरी नहीं है कि आपको सभी लोगों के साथ ऐसा करना है। अगर कोई आपको डरा धमका रहा है तो उस केस में आप कर सकते हैं। देखिए आरबीआई क्या कहता है? आरबीआई कहता है कि अगर आपको पर्सनल लोन लेना है तो आरबीआई द्वारा अप्रूव एनबीएफसी के माध्यम से ही लोन लेना है। एनबीएफसी क्या करते हैं, आपका सिर्फ सिबिल स्कोर ही ख़राब करते हैं, बाकी आपको वो जान से मारने की धमकी नहीं देते हैं। अगर आपको कोई डरा धमका रहा है तो आप बेफिक्र हो जाइए, सिम कार्ड निकालिए, आराम से सो जाइए, कोई कुछ नहीं बिगाड़ पाएगा आपका। तो उम्मीद करता हूँ इस वीडियो को देखने के बाद आप अच्छे से समझ गए होंगे जो मैंने तीन पॉइंट यहाँ पर आपको डिस्कस करके बताए हैं। तो दोस्तों, मुझे उम्मीद है इन तीन पॉइंट के ऊपर डिस्कशन करने के बाद आप समझ गए होंगे कि अगर इन केस आप भविष्य में जाकर कोई फर्जी loan apps के चक्कर में फंस जाते हैं तो उससे बाहर कैसे निकलना है। तो मैंने आपको सोल्यूशन बता दिया। अगर आपको पर्सनल लोन लेना है किसी भरोसेमंद ट्रस्टेड एनबीएफसी के साथ तो उसके लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए हुए हैं, तो आप वहां पर जाकर अप्लाई करके लोन देख सकते हैं। दोस्तों, वहाँ पर आपका कोई भी डाटा शेयर नहीं किया जाएगा, मतलब आपको वहाँ पर डराने धमकाने वाले फ़ोन बिल्कुल भी नहीं आएंगे। जो भी लोन आपको वहाँ पर दिए जाएंगे वो किसी मतलब प्रॉपर तरीके से सिबिल स्कोर और इनकम प्रूफ के आधार पर ही दिए जाते हैं, तो आप वहाँ पर भरोसा कर सकते हैं। आपके साथ कोई भी वहाँ पर मतलब बैड एक्सपीरियंस नहीं होगा। उम्मीद करता हूँ आज का ये वीडियो आपको पसंद आया होगा।
अगर आप इसी तरह के और वीडियो देखना चाहते हैं तो हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें। सब्सक्राइब करने के साथ साथ बेल आइकन ऑन करें, तभी आपको फ़ायदा होगा, तभी हमारा ऐसा वीडियो आपके पास अगली बार सबसे पहले पहुंचेगा। तो मिलते हैं दोस्तों किसी नई वीडियो में, तब तक अपना ख्याल रखिए। Bye bye, take care.